नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, पैसों का हमारे जीवन में विशेष स्थान होता है। पैसे नहीं है तो लोग आपकी इज़्ज़त नहीं करते। दोस्तों, व्यक्ति चाहे कोई भी हो, कितना भी गुणवान व्यक्ति क्यों ना हो, सज्जन व्यक्ति क्यों ना हो, विशेष कर्म व परिश्रम करने वाले व्यक्ति ही क्यों ना हो, अगर आपके पास पैसे नहीं है तो सामने वाला व्यक्ति आपकी इज़्ज़त नहीं करता, आपकी मान प्रतिष्ठा नहीं करते। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा एक छोटा सा आसान सा उपाय। कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी प्रकार की परेशानियों के कारण, ग्रह नक्षत्र आदि या नकारात्मक ऊर्जाओं के कारण हम जितना परिश्रम करते हैं, उतना जितना कि हमारे भाग्य में लिखा है, उतना धन हमें कभी मिल ही नहीं पाता है। वह धन ऐसा लगता है कि कहीं अटक गया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको सबसे सरल आसान एक उपाय बताऊँगा, एक टोटका बताऊँगा, जिस उपाय या टोटके को अपना करके आप अपने भाग्य में परिवर्तन देख सकते हैं। खुद आपको ऐसा लगेगा कि आपके दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की हो रही है, चारों ओर से धन आने के मार्ग खुल गए हैं। अब जो मैं आपको उपाय बताऊँगा यह बहुत ही साधारण सा एक उपाय है। यह उपाय आप किसी भी दिन, सोमवार हो, मंगलवार हो या शनिवार, तो कोई भी दिन हो, आप किसी भी दिन इस उपाय को कर सकते हैं। आपको हंड्रेड परसेंट इसका लाभ ज़रूर मिलेगा। हमारा यही मकसद है कि सबका लाभ हो, सबका कल्याण हो। हम आपको इस चैनल के द्वारा सरल से सरल व आसान से आसान उपाय बताना चाहते हैं, ताकि प्रत्येक व्यक्ति इन आसान से आसान उपायों को पूर्ण श्रद्धा भाव के साथ और पूर्ण विधि विधान के साथ कर पाए और अपने लिए सभी प्रकार के सुखों के मार्ग खोल खोल सके। इन छोटे छोटे उपायों को अपना करके आप अपनी किस्मत में, अपने भाग्य में परिवर्तन खुद ही कर सके। इस उपाय को करने के लिए दोस्तों आपको एक साफ़ सुथरी एक दस रुपए की एक नोट लेनी है, जिस पर कोई भी पेंसिल या पेन से कुछ लिखा हुआ या कटा फटा ना हो। और आपको इस दस रुपए की नोट पर एक ऐसा गुप्त शब्द लिखना है जिस शब्द की वजह से धन खुद ब खुद आपके द्वार पर चला आएगा। माता लक्ष्मी आपके घर की ओर खींची चली आएगी। दोस्तों, अब इस दस रुपए के नोट पर आपको ऐसा कौन सा शब्द है, इसको जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक अवश्य देखना, इससे आपका ही फ़ायदा है। और साथ ही माता लक्ष्मी को प्राप्त करने के लिए आप ये उपाय करना चाहते हैं, इसलिए कमेंट बॉक्स में एक बार माता लक्ष्मी का नाम अवश्य लिख दें और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए एक बार माता लक्ष्मी के संयोग में ही ये बनाए गए वीडियो को एक बार शेयर अवश्य कर दें। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, आपके पास सबसे पहले वीडियोस पहुंचे। तो दोस्तों, अब बताते हैं कि आपको वह कौन सा शब्द है जो दस रुपए के नोट पर लिख देना है, जिससे माता लक्ष्मी खुद आपके द्वार पर खींची चली आएँगी। दोस्तों, आपने ये कहावत तो अवश्य सुनी होगी कि लोहा ही लोहे को काटता है। उसी प्रकार से यह भी सुना होगा कि पैसा ही पैसे को खींचता है। दोस्तों, जो आपने दस रुपए का नोट लिया है, इस पर आपको लाल रंग से या लाल रंग के पेन या लाल रंग की स्याही, लाल रंग के स्केच पेन आदि, लाल रंग की पेंसिल से भी चाहे तो आप लिख सकते हैं। आपको केवल इस नोट के अंदर जो खाली स्थान होता है ना, जो खाली एक जगह होती है व्हाइट कलर की, सफ़ेद रंग की, उसमें आपको लिखना है केवल श्री। जी हाँ दोस्तों, श्री माता लक्ष्मी का ही प्रतीक है।
माता लक्ष्मी को ही श्री कहा जाता है, इसीलिए केवल आपको श्री लिखना है। दोस्तों, यह माता लक्ष्मी का इतना ज़्यादा शक्तिशाली बीज मंत्र है, जिसके प्रभाव में समस्त संसार बसा हुआ है। यह धन को अपनी ओर चुंबक की तरह खींचने का काम करता है। एक ऐसा ही गुप्त प्रयोग मैंने आपको आज बताया है। इसीलिए दोस्तों, आप भी कमेंट बॉक्स में एक बार माता लक्ष्मी का नाम अवश्य लिख करके जाइए और इस उपाय को करके देखिए। और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंग बली, जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी।